गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं Lokesh Saini b.sc 2nd year की केमिस्ट्री क्लासेस में आपका स्वागत करता हूं। देखो, अल्कोहल में हमने सबसे पहले मोनोहाइड्रिक अल्कोहल पढ़ा था, उसके बाद डाईहाइड्रिक अल्कोहल पढ़ा था। आज हम बात करने वाले हैं trihydric alcohol की। किसकी? Trihydric alcohol की। ये क्या होता है जरा देखना। देखिए, हमारे पास तीन कार्बन हैं, एक दो तीन, इनसे तीन OH ग्रुप जुड़े हुए हैं, है ना। इनकी वैलेंसी पूरी कर देते हैं, C H two C H, ठीक है। हमारे पास तीन कार्बन हैं और तीन कार्बन से तीन OH समूह जुड़े हुए हैं। यहाँ पे एक कार्बन से, यहाँ पे दूसरे से, यहाँ पे तीसरे से, ठीक है। तो जब किसी समूह में, किसी यौगिक में तीन कार्बन से तीन OH समूह जुड़े हुए होते हैं तो इसको हम क्या कहते हैं? Trihydric alcohol कहते हैं। क्या कहते हैं? Trihydric alcohol कहते हैं, है ना। एक दो तीन, तीन हो गया ये, क्लियर है। इसका जो नाम है ना, इसका जो सामान्य नाम है वो क्या है? इसका सामान्य नाम है या कॉमन नेम है ग्लिसरॉल। क्या? ग्लिसरॉल। इसका कॉमन नेम है ग्लिसरॉल है, ठीक है। इसका जो आईयूपीएसी है, आईयूपीएसी है वो क्या है? तीन कार्बन है ना, मैथ एथ प्रोप। इसका आईयूपीएसी नाम क्या है? प्रोपेन, है ना, प्रोपेन और एक दो तीन, one two three triol, one two three triol, ठीक है। इसका कॉमन नेम क्या हो गया? ग्लिसरॉल हो गया। और इसका जो आईयूपीएसी नाम है वो क्या हो गया? Propane one two three triol हो गया। क्लियर है यहाँ तक, है ना। अब हम आगे देखते हैं, अब हम आगे देखते हैं। अब आगे देखो, हमको इसकी बनाने की विधि देखनी है और उसके बाद हमको इसके भौतिक गुण और रासायनिक गुण देखने हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखते हैं इसकी बनाने की विधि। बनाने की विधि, प्रिपरेशन मेथड, ठीक है। तो इसको किस प्रकार बनाया जा सकता है वो हमको देखना है, ठीक है। तो सबसे पहले तो इसको बनाया जा सकता है वसा, यानी कि वसा एवं तेल, है ना, ऑयल एंड फैट के, ऑयल एंड फैट के साबुनीकरण से, जो साबुन निर्माण की प्रक्रिया होती है ना उसको बोलते हैं साबुनीकरण, सोपोनिफिकेशन, है ना, by saponification of oil and fat, ठीक है, तेल एवं वसा। अब देखो ये क्या चीज़ होती है, सबसे पहले तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ यहाँ पे इसको कैसे बनाना है। देखो हमें ये चाहिए तीन कार्बन परमाणुओं पर तीन OH समूह चाहिए, ठीक है। क्या चाहिए? तीन कार्बन परमाणु पर तीन OH समूह चाहिए, ठीक है। तो उसके लिए हमको कोई ऐसा पदार्थ चाहिए जहां पर हम तीन OH समूह लगा सके, है ना। देखो सबसे पहले बात आती है तेल और वसा को लेंगे हम, है ना। देखो हमारे पास ये कुछ इस तरीके से कंपाउंड है, C H two O C O R, ठीक है। ये कुछ एस्टर टाइप में है, ठीक है। ऐसे तीन समूह एक साथ जुड़े हुए हैं, ऐसे तीन समूह तीन ग्रुप एक साथ जुड़े हुए हैं। मैंने क्या किया, इसकी रिएक्शन किससे करवा दी, three N A O H से करवा दी, सोडियम हाइड्रोक्साइड से करवा दी। अब देखो जब मैंने इसकी रिएक्शन सोडियम हाइड्रोक्साइड से करवा दी तो यहाँ पर हुआ क्या, जरा ध्यान से देखना, है ना। देखो यहाँ पे आ, हमको क्या बनाना है, trihydric alcohol बनाना है। तो यहाँ जरा ध्यान से देखिए, ये ये जो आर सी ओ ओ है ना, ये तीन सोडियम के साथ बाहर निकल जाता है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या हुआ, ये जो ये वाला भाग है ना, O C O R O C O R O C O R, किस तरीके से बाहर निकलेगा, ऐसे निकलेगा। देखो इसको मैं लिख देता हूँ, जरा चेक करना, आर सी O, ठीक है, आर सी ओ ओ, ठीक है, और तीन सोडियम है, है ना, एक यौगिक एक सोडियम के साथ, एक समूह एक सोडियम के साथ, दूसरा समूह दूसरे सोडियम के साथ, और तीसरा समूह तीसरे सोडियम के साथ। तो यहाँ मैं लिख देता हूँ तीन, ठीक है। अब बचा क्या हमारे पास, बचा हमारे पास क्या, C H two C H C H two, है ना। यहां से क्या जुड़ जाएगा, तीन ओ एच समूह जुड़ जाएंगे, तीन ओ एच समूह जुड़ जाएंगे, ठीक है। तो ये तीन ओ एच ग्रुप जुड़ गए। तो यहाँ पे हमें क्या मिल गया, सोडियम एल्कोक्साइड मिल गया, और वो हमें क्या मिल गया, trihydric alcohol मिल गया, ठीक है। क्या मिल गया, trihydric alcohol मिल गया। और ये हमारे पास क्या है, साबुन है, है ना। ये हमारे पास क्या होता है, साबुन है, साल्ट है, ठीक है। जो वसा एवं तेल होते हैं वो क्या होता है, ट्राई एस्टर। देखो ये ट्राई एस्टर होता है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिख भी देता हूँ, वसा व तेल, वसा व तेल उच्च वसा अम्लों के, उच्च वसा अम्लों के ग्लिसरॉल के साथ बने, के साथ बने ट्राई एस्टर होते हैं, ट्राई एस्टर होते हैं, ठीक है। तो ये हमारे पास किसके हो गया, saponification of oil and fat, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या हो गई, बनाने की विधि हो गई, ठीक है। एक बात मैं आपको बता देना चाहता हूँ, जब भी एग्जाम में पूछा जाएगा तो इनके ऊपर शॉर्ट नोट पूछा जाएगा, है ना, trihydric alcohol के ऊपर। ऐसा बहुत कम चांस है कि इसके अंदर से कोई रिएक्शन पूछी जाए, ठीक है। और पूछी भी जाएगी तो कोई दिक्कत है ही नहीं, Lokesh sir ने आपको करवाई है, है ना। तो ये हमारे पास एक बनाने की विधि हो गई, मेथड हो गया कि कैसे बनाया जा सकता है। तो इसको मैं मिटा देता हूँ।
ठीक है, अब देखो आगे की बात करते हैं, ये हो गया। अब देखो हमको ये बनाना है किससे, दूसरा मेथड हम देखते हैं, इसको हमें बनाना प्रोपीन से। किससे बनाना है? प्रोपीन से बनाना है। ठीक है, देखो जो हमारे पास इंडस्ट्रियल एरिया है, उद्योग है, वहाँ पर हम trihydric alcohol का जो सिंथेसिस है वो किससे करते हैं? प्रोपीन से करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ उद्योगों में, उद्योगों में trihydric alcohol का, अल्कोहल का संश्लेषण, संश्लेषण किससे करते हैं? प्रोपीन से करते हैं, प्रोपीन से करते हैं। ठीक है, उद्योगों में trihydric alcohol का संश्लेषण किससे करते हैं हम? प्रोपीन से करते हैं। ठीक है, अब प्रोपीन क्या होता है जरा ध्यान से देखिएगा, C H three C H double bond C H two, ये हमारे पास क्या है? प्रोपीन है। ठीक है, प्रोपीन है। इसकी रिएक्शन हमने किसके साथ करवाई? सी एल टू के साथ करवाई। ठीक है, ध्यान से देखिएगा मैं किस तरीके से बना रहा हूँ। प्रोपीन है, प्रोपीन की जो रिएक्शन है वो मैंने किसके साथ करवाई? सी एल टू के साथ करवाई। ठीक है, और टेम्परेचर मैंने यहाँ ले लिया लगभग सात सौ तिहत्तर केल्विन। ठीक है, सात सौ तिहत्तर केल्विन पर ले लिया है ना। जब मैं सात सौ तिहत्तर केल्विन पर ये करवाऊंगा तो क्या होगा, जरा ध्यान से देखिएगा। इस वाले कार्बन पर एक सी एल जुड़ जाएगा, C L C H two, इसका जो एक हाइड्रोजन है ना वो एक सी एल के साथ एच सी एल के रूप में बाहर निकल जाएगा। इसका जो हाइड्रोजन है वो एक सी एल के साथ एच सी एल के रूप में बाहर निकल जाएगा। ठीक है, और यहाँ क्या बचेगा? सी एल फिर सी एच टू, एक हाइड्रोजन सी एल के साथ निकल गया और एक सी एल जुड़ जाएगा। जरा चेक कीजिए, तो यहाँ सी एल जुड़ गया, फिर उसके बाद हाइड्रोजन निकल गया था तो सी एच टू, फिर उसके बाद सी एच, फिर डबल बॉन्ड, फिर सी एच टू।
ठीक है, इस तरीके से हम रिएक्शन करवाते हैं, है ना। अब हमको क्या करना है, अब इसकी आगे रिएक्शन करवाते हैं। अब देखो आगे रिएक्शन हम इसकी करवाते हैं Na2CO3 plus H2O, ठीक है, सोडियम कार्बोनेट और जल के साथ हम करवाते हैं। किसके साथ? सोडियम कार्बोनेट और जल के साथ हम करवाते हैं। तो अब यहाँ जरा ध्यान से देखिएगा, मैंने आपको कुछ इस तरीके से रिएक्शन करवाई थी। कैसे? मैंने आपको जब डाईहाइड्रिक अल्कोहल पढ़ाया था, जरा ध्यान से देखिएगा, जिसने डाईहाइड्रिक वाली रिएक्शन देखी है तो वहाँ पे आपने क्या किया था, Na2CO3 के साथ रिएक्शन करवाई थी, साथ में जल लिया था, वाटर मॉलिक्यूल लिया था, ठीक है। तो वहाँ पे आपने क्या किया था, वहाँ पे आपने सीधा सीधा, सॉरी सी एल सी एल था ना वहाँ पे, डाईहाइड्रिक अल्कोहल वाली रिएक्शन में आपने क्या किया था, पीछे पलट के देखिएगा, आपने सीधा सीधा NaCl निकाल दिया था, ठीक है, NaCl आपने बाहर निकाल दिया था, ठीक है, और OH यहाँ जोड़ दिया था CH2 के साथ, CH2 के साथ ये वाला OH जोड़ दिया था, और CH2 के साथ एक ऑक्सीजन इसमें से लिया था और एक हाइड्रोजन ये लिया था, ठीक है, और ये CO2 को बाहर निकाल दिया था, CO3 में से CO2 को बाहर निकाल दिया था। तो ऐसा कुछ किया था आपने, है ना। तो ऐसा ही यहाँ पे करना है। यहाँ क्या करना है, यहाँ पे इस Cl को बाहर निकाल देंगे, ठीक है, Cl को बाहर निकाल देंगे। यहाँ पे लगभग 423 केल्विन हम क्या लेंगे, टेम्परेचर लेंगे, और जो 12 एटमॉस्फेरिक क्या लेंगे, प्रेशर लेंगे, ठीक है। तो हमने क्या किया, Cl को बाहर निकाल दिया, तो हमारे पास क्या जुड़ जाएगा, OH जुड़ जाएगा, ठीक है, क्या जुड़ जाएगा, OH जुड़ जाएगा, OH CH2 CH double bond CH2, ठीक है, और यहाँ पे CO2 बाहर निकल जाएगा और NaCl बाहर निकल जाएगा, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा समझने की कोशिश कीजिएगा, जिसको नहीं समझ में आया वो एक बार डाईहाइड्रिक अल्कोहल वाली रिएक्शन देखना, जहाँ पे हमने डाईहाइड्रिक अल्कोहल बनाया था, ठीक है, जहाँ पे मैंने जल और सोडियम कार्बोनेट के साथ रिएक्शन करवाई थी, ठीक है। अब देखो इसकी जो रिएक्शन है वो मैं करवाता हूँ ओ एच सी एल से, है ना, ये है हमारे पास, एच ओ सी एल भी बोलते हैं इसको। H O C L, H O C L की जब हम रिएक्शन करवाते हैं तो ज़रा ध्यान से देखिए होता क्या है, ठीक है, होता क्या है, जैसे ये क्लोरीन वाला भाग है, अब यहाँ पे हम लगाते हैं मार्कोनिकोव का नियम। ठीक है, मार्कोनिकोव का नियम आपने पढ़ा होगा, जो नेगेटिव वाला भाग है वहाँ जुड़ता है जहाँ पर हाइड्रोजन परमाणु की संख्या क्या होती है, कम होती है। तो ये कहाँ जुड़ेगा, यहाँ पे जुड़ेगा, क्लोरीन वाला यहाँ जुड़ेगा और OH वाला क्या जुड़ेगा, यहाँ जुड़ेगा। ठीक है, OH वाला कहाँ जुड़ेगा, यहाँ जुड़ेगा। अब देखो हमारे पास रिएक्शन लगभग कंप्लीट होने वाली है, बस आगे करना क्या है जरा ध्यान से देखिएगा, है ना। आगे करना क्या है, ये लास्ट Cl बचा है, इस Cl को भी हमको हटाकर अलग कर देना है। ठीक है, तो हम रिएक्शन करवाते हैं किससे, NaOH से। ठीक है, तो ये सोडियम और Cl किसके रूप में बाहर निकल जाएगा, सोडियम क्लोराइड के रूप में बाहर निकल जाएगा, और जो OH है वो जुड़ जाएगा, OH, CH2, CH, OH, ठीक है, CH2 और OH। ठीक है, तो ये हमारे पास क्या बन जाएगा, trihydric alcohol. ठीक है, या जिसको हम क्या बोल रहे हैं, ग्लिसरॉल भी बोल रहे हैं। ठीक है, तो ये हमारे पास क्या है, ग्लिसरॉल, या जिसको हम बोलते हैं trihydric alcohol भी हम कहते हैं। क्लियर है, तो ये ग्लिसरॉल या trihydric alcohol, तो ये हमारे पास बनाने की विधि हो गई। ठीक है, तो एग्जाम के लिए आपको करना क्या है, बनाने की विधि में सिर्फ ये दो विधि है, आपको सिर्फ ये दो विधियों को देखना है, इसके अलावा और कोई विधि आपको नहीं देखनी है। ठीक है, यही है, है ना, यही है आपके सिलेबस में। सिलेबस में तो क्या बस लिखा हुआ है बनाने की विधि, तो उसमें सिर्फ ये दो विधि है जो मैंने आपको बताई। ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही, बाकी का हम देखेंगे नेक्स्ट क्लास में। धन्यवाद।